आजूरवेद में कंटोला को सबसे ताकतवर सबजी के रूप में माना जाता है अगर आप आजूरवेद पर विश्वास नहीं करते तो बता दें जब ग्यानिकों ने इसे विश्व की सबसे ताकतवर सबजी में शुमार किया है कंटोला में भरपूर मातरा में फाइटो केमिकल्स एंटी ऑक्सिडेंट्स आधी पाया जाता है जो की मीट से पचास गुना ज़्यादा ताकत और प्रोटीन होता है ये एंटी अलर्जिक केडिनी स्टोन से दिलाए निजात आँखों की रोशनी बढ़ाए ब्लड प्रेशर क एंटर और वजन कंट्रोल करता है यह है कंटोला कंटोला नाम है आजुरवेज में इसको वैसे इसको कोड़ा मकोड़ा कई नामों से जानते हैं लोग अलग अलग जगा पे अलग अलग नाम है इसके प्रोटीन का खजाना है और आज मैं इसकी सबजी बनाऊंगा जैसे आम पड़ेगा आलू नहीं प्याज भी खूब सारा आधा किल्लो यह कंटोला है तो इसमें दो प्याज बड़े-बड़े पड़ेंगे और यह हमारा कंटोला कर गया यह प्रोटीन का खेजाना माना जाता है आजुरवेद में इसको एक बड़ी अच्छी ओशदी के रूप में भ लासुन की प्याज और मिर्ची हरी मयच दों लाएर बदर श्में प्याज बुर्टीन सब डालाएगे प्याज दालेंगे प्याज और मेच्छी बोड़ा साथ बरिया साथ तेल को चलादेंगे सबी तुमातर का नमबर आए गया जल्दी पराई हो जाय गुट दमक सेंधा नमा गया यह थोड़ा से धनियां डाल दिया हम ने थोड़ी से घल्दी डाल दिद्दी पड़ी लाद मिर्च गराम मसाला इसमें थोड़ा सा अमचू इसे कहते हैं अमचू अधिको अमा कि मिर्ची मसाला अंदर करें अपिकेते हैं ना सहज पकेश औ मीठा लोहे के कड़ाई में बना रहा हूं क्योंकि यह अलुमीनियम बगारा जो है मुझे पसंद नहीं है अलुमीनियम तो बिल्कुल नहीं और स्टील जो है इसमें काम चल जाता है लेकिन लोहे की कड़ाई में सबसे बढ़िया रहता है खाना बनाना सब्जी बनाना कंटोला के अन्य नाम मीठा करिला खेकसी कोड़ा करकोट की पचोरा खेकसी बहारास्ट में कंटोला बिहार में चठायल आजी कहते हैं मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें औल बैल आइकन दवा के नर्टिफिकेशन पाएं मेरा मोटिवेशन बढ़ाएं